So hey guys welcome back to my channel. तो आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करेंगे PUBG mobile के बेस्ट sensitivity settings. जैसे कि कई सारे ऐसे यूट्यूबर होते हैं जो कि वो अपना कोड दे देते हैं, लेआउट में जाके आप उनके कोड लगा देते हो। तो यहाँ पर जैसे कि सभी फ़ोन में एक अलग टाइप का सेंसिटिविटी होता है और सबसे बड़ी बात यहाँ पर होती है कि आप कैसा सेंसिटिविटी खेलना चाहते हो। वो जो यूट्यूबर देता है वो अपना हिसाब से देता है, वो एक प्रो प्लेयर रहता है। तो जो यूट्यूबर होते हैं बहुत अच्छे से वीडियोज़ बनाते हैं, तो आप समझ सकते हो उसका सेंसिटिविटी आप कंट्रोल नहीं कर पाते हो। तो मैं आप लोग आज की इस पर्टिकुलर में बताऊँगा, जैसे कि आप सबको पता होगा कुछ ऐसे प्रो प्लेयर्स होते हैं जैसे कि आप देख सकते हो एक ही शॉट पे वो दो तीन बंदा को मतलब वो निपटा लेता है, मतलब उसको रस कर देता है। तो कैसे आप उस जैसे मतलब अपना sensitivity settings को कंट्रोल कर सकते हो, मतलब बहुत ही ज़्यादा वो जैसे कि आप समझते हो फुर्तीला रहता है, मतलब आप समझ सकते हो अपनी भाषा में उसको बताना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत ही अच्छा रिफ्लेक्स वो देता है। तो काफ़ी लोग के मन में ये सवाल रहता है कैसे आखिर में अपने सेंसिटिविटी को सेटिंग्स करूँ। तो इस वीडियो को फुल वॉच जरूर से कर लेना, आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा और आप दस को सिखा दोगे कि sensitivity settings कैसे किया जाता है। इसीलिए वीडियो को फुल वॉच सिर्फ देखना, आपको और कुछ भी नहीं करना। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को मैक्स सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर देना और वीडियो पसंद आए वीडियो को हिट द लाइक बटन. बस आपको टेंशन नहीं लेना, मैं आप लोग को एक एक स्टेप बताऊंगा आखिर सेंसिटिविटी को कैसे आप सेटिंग्स कर सकते हो, चाहे आपका कोई भी डिवाइस हो और आप किंग बन जाओगे सेंसिटिविटी का। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर जैसे कि ये हम लोग का आई बटन है, आपको पता है जैसे कि ये टीपीपी मोड में आई बटन हम लोग 360 पूरा एकदम चारों तरफ देख सकते हैं। ये हुआ एफपीपी, एफपीपी मोड में देख सकते हैं सिर्फ आधा ही आप देख सकते हो और ज़्यादा आप पीछे वगैरह आप नहीं देख सकते हो एफपीपी मोड में, ठीक है। तो चलिए गाइस, ये तो आप सबको समझ में आ चुका। अब गाइस सबसे बड़ी बात टीपीपी और एफपीपी को लेकर स्टार्ट होता है हम लोग का sensitivity settings. तो चलिए यहाँ पर चल जाते हैं सेंसिटिविटी में और जस्ट देखो यहाँ पर हम लोग को क्या देखने को मिलते हैं। एक मिलता है कैमरा सेंसिटिविटी फ्री लुक, नीचे जाओगे एक मिलेगा आपको कैमरा, ठीक है। और जस्ट एकदम नीचे चले जाओगे यहाँ मिलेगा एडीएस सेंसिटिविटी, जो कि PUBG mobile का सेंसिटिविटी का ये जान होता है एडीएस। और जस्ट यहाँ पर चौथा नंबर में आपको मिल जाएगा GYROSCOPE. तो सारा कुछ सेंसिटिविटी में आप लोग को एक एक ट्रिक बताऊंगा किससे क्या वर्क होती है, आप कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हो, चाहे आपका कोई भी डिवाइस हो। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पर मैं बता देना चाहता हूँ, जैसे कि थर्ड पर्सन होता है टीपीपी, फर्स्ट पर्सन होता है एफपीपी। ये चीज़ को आप याद रखोगे तो समझ जाओगे। ये देख सकते हैं यहाँ पर नीचे है फर्स्ट पर्सन, ये होता है एफपीपी। तो जैसे कि थर्ड पर्सन टीपीपी, यहाँ पर जैसे कि आप देख लो थर्ड पर्सन टीपीपी का जो यहाँ पर क्या है, थर्ड पर्सन कैमरा रिव्यू, ठीक है। ये कैमरा के लिए यानी कि आपका आई बटन के लिए बनाया गया। सबसे पहला camera sensitivity free look, free look याद रखना है कैमरा के लिए। जैसे कि थर्ड पर्सन टीपीपी मोड में इसको मैंने कर दिया है कम, देख सकते हैं आई बटन काम हो रही है, कुछ भी काम नहीं हो रही। मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ फिर से एक बार, आई बटन काम हो रही नहीं, मैं किसी को बंदे को देख ही नहीं पा रहा हूँ। काफ़ी लोग यूट्यूब पर ये काफ़ी ज़्यादा PUBG mobile खेलते हैं तो प्रॉब्लम होती है कि भाई मैं अपने बंदे को नहीं देख पाता हूँ पीछे से। तो ऑब्वियसली आप अगर किसी जोन में जा रहे हो या फिर कोई जगह में चढ़ रहे हो तो ऑब्वियसली आप पीछे मुड़ के देखना चाहोगे कि बंदा कहाँ से आ रहा है और आपको पता चलेगा तो उस बंदे को आप इजीली अपना मतलब रस कर सकते हो उसको, ठीक है, अपना मूवमेंट देखे। तो चलिए जैसे कि मैं आप सबको बता देना चाहता हूँ, जैसे कि कैमरा फ्री लुक में जाके यहाँ पर आ, मैं अपना इसको सही कर लिया तभी आप लोग का जो आई बटन है काम कर रही है प्रॉपर तरीके से। तो इसको जस्ट यहाँ पर मैं अपने हिसाब से रखता हूँ, एक सौ यहाँ पर पचास साठ के आसपास रखता हूँ। अब आपको डिपेंड है आप पे, आप कितना पे यहाँ पर रखना चाहते हो वो आप रख सकते हो। मैं आप लोग यहाँ पर बता दिया, आप इसको रख सकते हो। आपको अगर अभी सिर्फ सब कुछ पता चल जाएगा तो आप दूसरे के सेंसिटिविटी क्यों लोगे, आपको खुद से यहाँ पर आप आ, कर सकते हो। तो इसका काम देखो, सबसे बड़ी काम, जैसे कि आप पहाड़ पर जा रहे हो, कहीं पर कहीं पर भी जा रहे हो, देखो कैमरा मतलब यानी कि अपना आई बटन से मैं देख रहा हूँ आगे पीछे कोई बंदा आ रहा है कि नहीं, और जैसे ही आपको पता चलेगा आप तुरंत उसको अपना मतलब रिफ्लेक्स देके उस बंदे को वहाँ से मार दोगे, जो कि ये आई बटन बहुत ही काम का चीज़ होता है, इसको यूज़ करना सीखो आप लोग, ठीक है। तो ये होती है जैसे कि कैमरा सेंसिटिविटी फ्री लुक का, ये होता है फर्स्ट पर्सन होता है एफ पी पी, ये तो आप सबको मैंने अभी बताया, एफ पी पी, एफ से फर्स्ट, टी से थर्ड, ठीक है, ये आप याद रखना। देख सकते हैं अभी हम लोग को जैसे कि एफ पी पी में इसको कम कर दिया था, अभी हम लोग को जो आई बटन काम बिल्कुल भी नहीं कर रहा था। अब जैसे इसको एक सौ पचास साठ में जैसे कि आप ज़्यादा भी रख सकते हो, तो उसको मैंने कर दिया तो वो हम लोग को अच्छे से वर्क अप करने लगेगी। अब गाइस यहाँ पर आता है जैसे कि कैमरा यहाँ पर आता है, ठीक है, यहाँ पर एक कैमरा आता है, वो तो कैंसर कैमरा का फ्री लुक था, ये कैमरा आता है। तो third person no scope camera का मैंने कर दिया ऑफ, बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए टी पी पी मोड पर आता हूँ और जस्ट यहाँ पर थर्ड पर्सन की बात हो रहा है, इसीलिए टी पी पे ही वर्क करेगी। देख सकते हैं घिस रहा हूँ अपना स्क्रीन को, ये मूवमेंट हो ही नहीं रहे है, तो कैसे आप बंदे को मारेगा, मूवमेंट हो ही नहीं रहा। देख सकते हैं मैं घिस रहा हूँ, मूवमेंट हो रहा है। कुछ लोग को ये भी प्रॉब्लम आती है कमेंट सेक्शन में और INSTAGRAM पे कि भाई मेरा प्लेयर मतलब मुड़ता नहीं है, आप लोग को प्रॉब्लम होती है, घिस रहे हो तो वो आगे पीछे हो ही नहीं रहे, तो फिर तो आप मर जाओगे। तो ये आप ज़्यादा कर दोगे। चलिए कैमरा को मैं तीन सौ कर दिया, देख सकते हैं थोड़ा सा छू रहा हूँ कितना ज़्यादा वर्क कर रही है। तो इसमें भी कुछ लोग मतलब आ, मर जाते हैं गाइस यहाँ पर, जैसे कि बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्स हो जाएगा, आप कैसे बंदे को मारोगे। देख सकते हैं छूते साथ ये टच का आइकन तो आप देख ही रहे हो, छूते साथ ये घूर जा रहा है। तो ये आप लोग को मैं अपनी लैंग्वेज में अच्छे से समझा रहा हूँ, जैसे कि आप लोग की लैंग्वेज ऐसे ही निकलते हैं, आप लोग को प्रॉब्लम ना हो, इसलिए अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जैसे गाइस देख सकते हो इसको एक मिनिमम रखना एक सौ साठ डेढ़ सौ के अंदर रखोगे तो देख सकते हो बहुत ही अच्छे से प्रॉपर तरीके से वर्क होगी और आप अच्छे से बंदे को रिफ्लेक्स दे सकते हो। जो कि इस वीडियो को देखो फुल, आपको कहीं भी प्रॉब्लम नहीं है कि दस को आप खुद सेटिंग से बता दोगे, ठीक है। तो ये तो कैमरा सेंसिटिविटी फ्री लुक का है, इसको नहीं टच करना है। कैमरा की बात कर रहा था, तो जैसे कि camera third person no scope का बात कर लिया, नो स्कोप बिना स्कोप का मैंने बताया। अब इसका रेड डॉट का बता रहा हूँ, कैमरा का रेड डॉट की मैं बता रहा हूँ। तो चलिए रेड डॉट जैसे कि मैंने यहाँ पर पूरा ऑफ कर दिया, देख सकते हैं घिस रहा हूँ, रेड डॉट वर्क कर रही है, बिल्कुल भी नहीं कर रही है, बिल्कुल भी नहीं कर रही। तो ये काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आती है, INSTAGRAM पर भी मैसेज आ रहा है कि मैं रेड डॉट लगा के बंदे के नहीं मार पाता। देख सकते हैं यहाँ पर हाँ सिक्स एक्स से वर्क कर रही है, मतलब सभी स्कोप से वर्क कर रही है, नो स्कोप से भी वर्क कर रही है, लेकिन रेड डॉट से वर्क नहीं कर रही, क्योंकि आ, मैंने यहाँ पर रेड डॉट को ऑफ करके रखा। जैसे कि देख सकते हैं रेड डॉट को एकदम जीरो करके रखा है, यहाँ पर वन पे रखा हूँ। इस रेड डॉट को एक आप जितना भी रख सकते हो, जैसे कि मैं पैंसठ कर दिया हूँ, देख सकते हैं कुछ ज़्यादा ही हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया। तो इतना ज़्यादा में भी कुछ लोग बोलते हैं कि मैं रेड डॉट लगा के बंदे को नहीं मार पाता, तो अब आपका ज़्यादा हुआ होगा, कैमरा जो है आपका ज़्यादा हो गया होगा, तो उसको आप सही कर लेना यहाँ पर, ठीक है। सॉरी गाइज मैंने ऊपर वाला को कर दिया, ये नहीं, ये तो हम लोग का ठीक था। क्या थर्ड पर्सन नो स्कोप ठीक है, तो उसको छेड़छाड़ नहीं करना हम लोग को। अभी हम लोग बात करें रेड डॉट को लेकर, ठीक है। तो चलिए गाइज इसको सही कर देते हैं हम लोग, थर्ड स्कोप जो कि नो स्कोप मेरे से ये क्लिक हो चुका था, इसको जितना मैं उसको सॉल्व कर लेते हैं। हाँ इतने में मैं इसको रखना चाहता हूँ गाइस, ठीक है। तो चलिए गाइस आप देख सकते हैं मैं रेड डॉट की बात कर रहा था, गलती से वो क्लिक हो गया था। देख सकते हैं हाँ अब ठीक ठाक काम कर रहा। ज़्यादा मत रखना, ज़्यादा कम भी मत रखना, प्रॉब्लम हो जाएगी। इतना में रखना, आपका रेड डॉट ठीक से काम करेगी, ठीक है। तो चलिए कैमरा में ये भी बता दिया, जैसे कि अब ये थ्री एक्स में आएगा, फोर एक्स में आएगा, सिक्स एक्स में, ये राइट साइड में आपको जो फर्स्ट पर्सन का बता रहा। तो ये कैमरा भी हो गया और कैमरा फ्री लुक भी हो गया, आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अब आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हो। मैंने आप लोग को बता दिया, आप लोग को कहीं भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप किसी से पूछोगे नहीं, नहीं किसी को वीडियोस देखोगे, खुद कर लोगे। अब आते हैं एडीएस सेंसिटिविटी रिकॉल का जान होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये सबसे बड़ी जान होता है सेंसिटिविटी का जो है ना, ये जान होता है। यहीं पर लिखा हुआ साफ साफ आप देख लो यहाँ पर लाइन पर कि फायरिंग टाइम में आपका काम नहीं करेगा, वो चीज़ बताएगा यहाँ पर। ऐसा तो आपको वर्क कर रही है, देखिए एडीएस वगैरह वर्क कर रही है, सब कुछ वर्क कर रहा है, जैसे करता है स्कोप वगैरह में जो भी करेगा। लेकिन आप लोगों ने उस लाइन को अगर पढ़ लिया एडीएस सेंसिटिविटी का, उस लाइन को आप अच्छे से पढ़ लोगे तो आपको प्रॉब्लम कभी नहीं होगी। वैसे तो मैं आप लोग को बारीकी से बता ही रहा हूँ। तो चलिए अब आते हैं बारी हम लोग कैसे दिखाना है। सेंसिटिविटी में जाता हूँ और एडीएस सेंसिटिविटी में जाना है, और जैसे कि थर्ड पर्सन नो स्कोप यानी टीपीपी मोड में दिखाऊंगा। थर्ड पर्सन नो स्कोप को मैं कर एकदम वन कर दिया, ठीक तो काम करी एडीएस, आपको लगे यार ठीक काम करा, लेकिन अगर आपने ऊपर वाला लाइन पढ़ लिया तो आपको खुद पता चल गया होगा मैं आप करने के। देखिए फायरिंग के टाइम में मैं घिस रहा हूँ, कुछ हो रहा है, एडीएस हम लोग का सीधा जा रहा, वो एडीएस भाई कुछ काम ही नहीं कर रहा। तो कुछ लोग की ये भी कमेंट आते हैं कि भाई मेरे एडीएस काम ही नहीं करता, तो बंदे को आप मारोगे कैसे? ऑब्वियसली अगर आप फुल नन जायरो प्लेयर जायरो तो फिर भी अपना फ़ोन हिला के मार देगा, आप नन जायरो तो मारोगे कैसे उसको? तो यही होता है एडीएस सेंसिटिविटी का। अब इसको जैसे कि मैं अपना कंट्रोल के हिसाब से रखता हूँ, आपको जितना मैं पसंद है उतना रखना। ये जस्ट मैं आप लोग के एग्जांपल के थ्रू बता रहा हूँ कि मैं इतना पे रखता हूँ, ये नहीं कि मेरा ही छाप देना, फिर आप लोग को प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। तो जस्ट यहाँ पर देख सकते हैं आप फायरिंग टाइम में बहुत अच्छे से ये वर्क कर रही है, ठीक है। ये प्रॉब्लम आपको नहीं आना, आप इस वीडियो को देखो और आगे क्या बता रहा हूँ। अब गाइस यहाँ पर आता है नीचे में रेड डॉट का देखना, एडीएस सेंसिटिविटी रेड डॉट की मैं बात कर रहा हूँ। रेड डॉट को ऑफ कर दिया, देखिए रेड डॉट में घिसूंगा काम नहीं करेगा। देखिए फायरिंग करते हुए ऐसे तो आपका रेड डॉट काम करेगा, सिर्फ फायरिंग टाइम में रेड डॉट काम नहीं करेगा, जो कि ऊपर में साफ साफ लाइन में लिखा हुआ है, ठीक है। तो बाकी देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी स्कोप के साथ आप खेलो, देख सकते हैं फायरिंग के टाइम में भी बहुत ही अच्छे से ये काम कर रही है। लेकिन रेड डॉट के लिए मैं सेटिंग किया हूँ तो रेड डॉट में ये होगी नहीं। देख सकते हैं कितना टच करके मैं घिस रहा हूँ, राइट साइड की तरफ मेरा टच आइकन जा रहा है, लेकिन रेड डॉट काम नहीं कर रहा। ये प्रॉब्लम अक्सर बंदे लोग के साथ आते हैं, जितने भी आप लोग खेलते हो pubg mobile, तो आप लोग को ये प्रॉब्लम आती है। तो आप ज़्यादा कम बेसी अपने हिसाब से करना, ज़्यादा मत रखना, तीस चालीस काफ़ी होती है उतना में आप रखना। और ऑब्वियसली अगर जो GYROSCOP प्लेयर है वो अगर ऑफ करके भी रखे रेड डॉट को तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि क्लोज रेंज का फाइट होता है ना, इसको ज़्यादा रखना नहीं है। क्लोज रेंज में ही आप रेड डॉट खोलते हो, दूर के बंदे के लिए तो आप रेड डॉट खोलते नहीं हो। तो चलिए आप नीचे चले जाते हैं एडीएस सेंसिटिविटी में, जैसे कि यहाँ पर आप सबको बता दिया ऊपर में लाइन में साफ साफ लिखा फायरिंग टाइम में आपका कुछ भी काम नहीं करेगा। बाकी थर्ड स्कोप सिक्स स्कोप जो भी आप इस तरह से सेटिंग कर सकते हो। अब यहाँ पर आती है GYROSCOPE, जो कि आप सबको नहीं पता, GYROSCOPE कुछ लोग अगर यूज़ करते हैं तो पता है कि GYROSCOPE क्या ही मज़ेदार वाला चीज़ है। तो बेसिक सेटिंग्स में जाते हैं, मैं ऑलवेज ऑन GYROSCOPE खेलता हूँ। ऑब्वियसली अगर आपको अच्छा खासा एक प्रो प्लेयर बनना है तो GYROSCOPE ऑन खेलो, उस टॉपिक पर वीडियो है मेरा, डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगा, या फिर न्यू करके मैं वीडियो जल्द लेकर आऊँगा।
तो चलिए यहाँ पर जायरोस्कोप का ऑप्शन जो है, आप गाइज यहाँ पर जैसे कि मैं अभी जब से 400 जायरोस्कोप आ गया 1.3 आई थिंक अपडेट में, ये तो 1.4 में अभी, तो मैं 300 जायरोस्कोप मेरे लिए काफ़ी है। पोको एक्स थ्री प्रो का फ़ोन है, 300 जायरोस्कोप बहुत ही कमाल का है। तो जैसे कि ये यहाँ पर देख सकते हैं जायरोस्कोप शुरू वाला थर्ड पर्सन नो स्कोप मैंने एकदम ऑफ कर दिया, देखिए घीस रहा हूँ मैं फ़ोन को, ठीक है। और जायरोस्कोप क्या होता है, फ़ोन हिलाने से ही वर्क करती है, ठीक है। मैं हिला भी रहा हूँ तो आप लोग को दिख नहीं रहा होगा। और जैसे को ज़्यादा कर दिया, 400 कर दिया, आप देखो हिला रहा हूँ कितना ज़्यादा मतलब वर्क होने लगा। तो जिसका जायरो डिले है फ़ोन में तो वो 400 जायरोस्कोप यूज़ करो, आपका अच्छा खासा यूज़ होगा। तो 400 अगर अच्छा डिवाइस है तो 400 बहुत ज़्यादा होते हैं, फुल जायरो बहुत ज़्यादा हो जाता है 400, अगर आप संभाल सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन मैं 300 के आसपास ही इसको रखता, 305 10 या फिर 290 95 ऐसे 300 के आसपास ही रखता हूँ, क्योंकि हाँ इतना मेरे को सही लगता है, क्योंकि डिवाइस भी थोड़ा ठीक है, Poco X three pro gaming device से ज़्यादा हो जाता है जायरो, ठीक है। तो जायरोस्कोप प्लेयर का क्या काम होता है, जस्ट देखो वो रिफ्लेक्स कितना सही बंदे को देता है। आप नन जायरो क्या करोगे, यहाँ से उस बंदे, दो बंदे, यहाँ एक बंदा, यहाँ एक बंदा, दो बंदे हैं, ठीक है। अब आप उस बंदे को मारोगे तो आप क्या करोगे गाइस, घिसोगे अपना स्क्रीन को घिसोगे। जैसे कि देखो अभी मैं घिस के वर्क कर रहा हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ से घिस घिस के ले जाओगे बंदे को, देख सकते हैं घिस घिस के ले जाओगे। तो इसमें क्या प्रॉब्लम आपको हो रही है, आप बंदे को ठीक से संभाल नहीं पा रहे हो, आपको घिसना पड़ रहा। लेकिन एक जायरोस्कोप प्लेयर क्या वो घिसेगी नहीं, सिर्फ फोन को हिलाएगा। जैसे कि टच का आइकन आ रहा मतलब मैं घिस रहा हूँ, और जब टच का आइकन आना आ, मतलब आपको शो नहीं होगा तो समझ जाना मैं फ़ोन को हिला रहा हूँ। देख सकते हैं मैं फ़ोन को हिला रहा हूँ, अभी टच का आइकन सिर्फ जहाँ जहाँ क्लिक कर रहा हूँ वही टच का आइकन आ रहा है। देख सकते हैं जायरोस्कोप कितना तगड़ा मूवमेंट देगा ना, मतलब अधिकतर जितने भी प्रो प्लेयर आपको मार के चले जाते हैं तो वो एक जायरोस्कोप प्लेयर ही होते हैं जो कि बहुत ही अच्छे से रिकॉइल कंट्रोल करता है और अपना मूवमेंट बहुत ही अच्छे से देता है। तो इस टॉपिक में मैंने बता कर रखा है जायरोस्कोप का, आपको डिस्क्रिप्शन वीडियो मिल जाएगा। और ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और वीडियो पसंद वीडियो का हिट द लाइक बटन, ऐसे चैनल पर वीडियोस रेगुलर मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।